नमस्कार, कक्षा दस के छात्रों के लिए आज मैं कृतिका का पार्ट तीन Sana Sana hath jodi लेसन पढ़ेंगे, जिसे मधु कांकरिया जी ने लिखा है और यह एक यात्रा वृत्तांत है। लेखिका मधु कांकरिया ने अपने यात्रा वृत्तांत में गंगटोक से लेकर हिमालय तक की यात्रा में प्राकृतिक दृश्यों के वर्णन के साथ उन दृश्यों को भी छुआ है जिनमें विषम परिस्थितियों में पुरुष और महिलाएँ जीवन संघर्ष में लगी रहती हैं। इस पाठ में लेखिका के सहृदय होने का पता चलता है, क्योंकि उसका मन प्रगति की मनोहारी छटा देखने से अधिक जोखिम भरे कार्यों को करती हुई महिलाओं की ओर देखने में लगता है। अब हम गंगटोक शहर की तरफ़ चलते हैं, अपने पाठ को आगे बढ़ाते हैं। लेखिका को गंगटोक शहर देखकर ऐसा लगा कि आसमान की सुंदरता नीचे बिखर गई है और सारे तारे नीचे बिखर कर टिमटिमा रहे हैं। बादशाहों का ऐसा शहर जिसका सुबह, शाम और रात सब कुछ सुंदर था। सुबह होने पर एक प्रार्थना होठों को छूने लगती थी, जिसे होठों को छूने लगी, जिसे हम कहते हैं Sana Sana hath jodi। यह एक प्रार्थना है जिसके मतलब होता है कि छोटे छोटे हाथ जोड़कर प्रार्थना कर रही हूँ कि मेरा सारा जीवन अच्छाई को समर्पित हो। इस पाठ का नाम इसी पर आधारित है, Sana Sana hath jodi, यानी छोटे छोटे हाथ जोड़कर हम भगवान से प्रार्थना करें कि मेरा सारा जीवन अच्छाई के लिए ही समर्पित हो। लेखिका ने प्रार्थना को यह बोल आज सुबह ही एक नेपाली युवती से सीखे हैं। सुबह यूमथांग से निकलना था, किंतु आँख खुलते ही बालकनी की ओर भागी थी, क्योंकि लोगों ने बताया था कि यदि मौसम साफ हो तो बालकनी से ही हिमालय पर्वत की सबसे ऊँची चट्टान कंचनजंगा दिखाई देती है। किंतु पिछले वर्ष की तरह आज भी आसमान हल्के हल्के बादलों से ढका था। कंचनजंगा तो दिखाई नहीं दी, किंतु तरह तरह के इतने सारे रंग बिरंगे फूल दिखाई दिए और लगा कि फूलों में फूलों के बाग में आ गई हैं। यूमथांग यूमथांग गंगटोक से एक सौ उनचास किलोमीटर दूर था, जिसके बारे में ड्राइवर जितने नारगे बता रहा था कि सारे रास्ते में हिमालय की गहनतम घाटियाँ और फूलों से लदी वादियाँ मिलेंगी और लेखिका उससे पूछने लगी थी, क्या वहाँ बर्फ़ भी मिलेगी? अब हम यहाँ से यूमथांग तक का रास्ता देखेंगे। यूमथांग में, यूमथांग के रास्ते में शांति और युमथांग के रास युमथांग के रास्ते में शांति और अहिंसा के प्रतीक रूप में एक कतार में लगी सफ़ेद रंग की 108 मंत्र लिखी पताकाएँ दिखाई दी। इनके बारे में नार्गे ने बताया, यहाँ बुद्ध की बड़ी मान्यता है। जब भी किसी बुद्धिस्ट की मृत्यु होती है तो उसकी आत्मा की शांति के लिए शहर से दूर किसी पवित्र स्थान पर यह 108 पताकाएँ फहरा दी जाती हैं। इन्हें उतारा नहीं जाता। आप अपने आप ये धीरे धीरे नष्ट हो जाती हैं। कई बार नए कार्य की शुरुआत में भी ऐसी पतिकाएँ पताकाएँ लगा दी जाती हैं, पर वे रंगीन होती हैं। नार्गे बोले जा रहा था, किंतु लेखिका नार्गे की जीप में लगी दलाई लामा की तस्वीर की ओर देखे जा रही थी। उसने ऐसी तस्वीरें दुकानों पर टंगी हुई देखी थीं। रास्ते में कवि लॉन्ग स्टॉक पड़ा। रास्ते में कवि लॉन्ग स्टॉक पड़ा, जहाँ गाइड फ़िल्म की शूटिंग हुई थी। यहाँ स्थानीय जातियों के बीच चले सुदीर्घ झगड़ों के बाद शांति वार्ता और संधि पत्र के बारे में बताया गया था। रास्ते में एक कुटिया में घूमते हुए धर्म चक्र के बारे में बताया गया कि ये प्रेयर व्हील है। इसको घुमाने से सारे पाप धुल जाते हैं और धीरे धीरे ऊंचाइयों की ओर बढ़ रहे थे। कार्य करते हुए नेपाली युवक युवतियाँ और छोटे छोटे घर दिखाई दे रहे थे। दर्शकों, यात्रियों का कामे हिमालय पलवल परिवर्तित हिमालय हिमालय बड़ा होते होते विशालकाय होने लगा। असीम बिखरती सुंदरता को देखकर सैलानी झूम झूम कर गा रहे थे, सुहाना सफ़र और ये मौसम हसी। किंतु लेखक, लेखिका एक ऋषि की तरह शांत थी, सारे दृश्यों को अपने भीतर ले जाना चाहती थी। कभी चांदो कभी चांदी की तरह चमकती हुई नदी के सौंदर्य को बिखेरती, कहीं शिखरों पर शिखर से गिरते हुए झरने के सेवन सिस्टर फॉल को देखते हुए जिसके सौंदर्य को सैलानी अपने अपने कैमरों में कैद कर रहे थे। यकायक लेखिका के मन में सौंदर्य की छटा छिटक गई। ऐसे छिटक गई कि मानो नृत्यांगना के नुपुर अचानक टूट पड़े हों। उसने देखा कि पहाड़ी औरतें पत्थरों पर बैठी पत्थर तोड़ रही थीं। गुथे आटे सी कोमल काया, परंतु हाथों में कुलाल और हथौड़े। कईयों की पीठ पर बंधी डोकों ने उनके बीच में बंधे हुए कुछ कुदाल से भरपूर ताकत के साथ ज़मीन पर मारते हुए देखा। तभी लेखिका को सिक्किम सरकार द्वारा लिखे बोर्ड की याद आई, जिस पर लिखा था कि आज ताज्जुब करेंगे कि इन रास्तों को बनाने के लिए लोगों ने मौत को झुठलाया है। यह याद कर लेखिका का मानसिक चैनल बदल गया। उसे पलामू और गुमला के जंगलों की याद आई। उसने वहाँ देखा कि पीठ पर बच्चे को कपड़े से बांधकर पत्तों की तलाश में बन बन डोलती आदिवासी युवतियाँ आदिवासी युवतियाँ फूलों और पाँव के में पत्थरों को तोड़ती हुई पहाड़ियों के हाथों से पड़ी गांठें दोनों एक ही कहानी कहती हैं कि आम ज़िंदगी की कहानी हर जगह एक सी है कि सारी मलाई एक तरफ़, सारे आँसू, अभाव, यातना और वंचना एक तरफ़। स्कूल से लौटते पहाड़ी बच्चे, लेखिका लगातार ऊंचाइयों की ओर बढ़ रही थी। रास्ते में स्कूल से लौटते हुए बच्चे दिखाई दिए। यहाँ का जीवन बहुत कठोर है। यहाँ एक ही स्कूल है और दूर दूर से बच्चे उसी स्कूल में जाते हैं। रास्ते में जगह जगह लिखी हुई चेतावनियाँ खतरों के प्रति सजग कर रही थीं। चाय के बागानों की युवतियाँ, सूरज ढल रहा था। उसी समय पहाड़ी औरतें गाय चराकर वापस लौट रही थी। कुछ लड़कियाँ सिर पर लकड़ियों के भारी गट्ठर लेकर बैठी थीं। आसमान बादलों से घिरा हुआ था और वहाँ औरतें चाय के बागानों से गुजर रही थीं। वहाँ दृश्य देख के लग रहा था कि चाय के भरे भरे बागानों में कई युवतियाँ बोकू पहने हुए चाय की पत्तियाँ तोड़ रही थीं। नदी की तरह उफान लेता यौवन और श्रम में दमकता हुआ गुलाबी चेहरा और डूबते हुए सूर्य की इंद्रधनुषी छटा को देखकर मंत्रमुग्ध सी हुई लेखिका चीख पड़ी। युवतियों का अधिक सौंदर्य लेखिका के लिए असह्य था। अब है लायुंग में पड़ाव। गगनचुंबी पहाड़ों के नीचे सांस लेती एक छोटी सी बस्ती लायुंग है। तिस्ता नदी के किनारे पर लकड़ी के बने घर में ठहरे। अपनी सुस्ती दूर कर कर हाथ मुँह धो के तिस्ता नदी के किनारों पर पत्थरों पर बैठ गई। तिस्ता नदी के किनारों पर बैठ गई। अब उसकी आँखें जो थी उस सुंदरता को देखकर अत्यधिक मंत्रमुग्ध हो गई। वही सुख शांति है, सुकून है, जहाँ अखंडित संपूर्णता है। पेड़ पौधे, पशु पक्षी, आदमी सब अपनी अपनी लय ताल और गति में है। आज की पीढ़ी ने प्रगति की इस लय ताल और गति से खिलवाड़ कर अक्षम्य अपराध किया है। लायुंग की सुबह वह टहलने निकली। बर्फ़ की तलाश थी, कहीं बर्फ़ नहीं मिलेगी। घूमते हुए सिक्किम नवयुवक ने बताया कि प्रदूषण बढ़ने के कारण प्रदूषण बढ़ने के कारण स्नोफॉल लगातार कम होता जा रहा है। 500 फीट ऊंचाई पर कटायो में बर्फ़ मिल जाएगी। कटायो की ओर सफ़र शुरू किया। बादलों को चीरती हुई खतरनाक रास्तों पर जीप उत, मस्ती में चलने लगी। सभी सैलानी जीप से उतरकर मस्ती से बर्फ़ में कूदने लगे। घुटनों तक नरम नरम बर्फ़, सब फ़ोटो खींच रहे थे। लेखिका सोच रही थी, शायद ऐसी विभोर कर देने वाली दिव्यता के बीच ऋषि मुनियों ने वेदों की रचना की होगी। सर्वे भवन्तु सुखिना का महामंत्र यहीं पर बोला गया होगा। यह ऐसा सौंदर्य है जिसे बड़े से बड़ा अपराधी भी देख ले तो क्षण भर के लिए सही करुणा का अवतार बुद्ध बन जाए।
ये हिम शिखर जल स्तंभ है पूरे एशिया के। देखो प्रकृति भी किस नायाब ढंग से सारा इंतज़ाम करती है। थोड़ी दूर पर चीन की सीमा। आगे बढ़े, फौज में छावनियाँ दिखाई दी। थोड़ी दूर पर चीन की सीमा है, जहाँ सैनिक माइनस पंद्रह डिग्री सेल्सियस पर पहरा देते हैं। एक सैनिक लेखिका से पूछने पर बता रहा था कि आप चैन की नींद सो सकें, इसलिए हम यहाँ पहरा देते हैं। लेखिका सोचने लगी कि जिन बर्फीले इलाकों में बैसाख के महीने में पाँच मिनट में हम ठिठुरने लगे तो ये हमारे जवान पूस माघ के महीने में जब सब कुछ जम जाता है, तब यहाँ कैसे तैनात रहते हैं। लायुंग से थुमयांग की ओर, लायुंग से युमथांग की ओर बढ़े। यहाँ एक नया आकर्षण था, ढेरों रोडोडेंड्रॉन और प्रियुता के फूल। इन घाटियों में बंदर भी दिखाई दिए। युमथांग पहुँचे। मंजिल तक पहुँचने की खुशी थी। यहाँ चिप्स बेचती सिक्किम युवतियों से पूछा, क्या तुम सिक्किम हो? तो उसने कहा, नहीं, मैं इंडियन हूँ। यह सुनकर लेखिका को बहुत अच्छा लगा। वहाँ पहाड़ी वहाँ पहाड़ी कुत्ते भी दिखाई दिए। जितने तरह की जानकारियाँ देता रहा, जहाँ गुरु नानक की थाली से चावल छिटक गए थे, यहाँ देवी देवताओं का निवास है। यहाँ जो गंदगी फैलाएगा वह मर जाएगा। हम लोग यहाँ गंदगी नहीं फैलाते हैं। हम पहाड़, नदी, झरने आदि की पूजा करते हैं। हम गंगटोक नहीं गंतोक कहते हैं। जित जितेन गंतोक के बारे में बताने लगा कि सिक्किम के भारत में मिलने के बाद कप्तान शेखर दत्ता के सोच के अनुसार घाटियों के रास्ते निकालकर टूरिस्ट स्टॉप बनाया है। अभी भी रास्ते बन रहे हैं और नए स्थानों की खोज जारी है। लेखिका मन ही मन सोचती है कि मनुष्य की असमाप्त खोज का नाम सौंदर्य है। इस तरह से आपने Sana Sana hath jodi, यानी अपने छोटे छोटे हाथों से ईश्वर के साथ प्रार्थना करते हुए पूरा लद्दाख आज आपने घूम लिया। आशा करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। सभी इसे ध्यान से सुनें और पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।